हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए संस्कृत के दूसरे पाठ पाटलिपुत्र के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न को हम आपको बताएंगे, जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये सभी प्रश्न एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है, तो एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, शुरू से अंत तक देखना है। और जो प्रश्न आपको याद नहीं है उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लेना है। और लास्ट में एक होमवर्क प्रश्न है, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, काफ़ी जरूरी है सब्सक्राइब करना। और जो बेल आइकन आएगा उसे ऑल पे दबाइएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, पटना का इतिहास कितना साल पुराना है? ए ऑप्शन है 2500 वर्ष, बी ऑप्शन है 2000 वर्ष, सी ऑप्शन है 1500 वर्ष, डी ऑप्शन है 1000 वर्ष। तो जो पटना है उसका इतिहास कितना साल पुराना है? तो पटना का इतिहास 2500 वर्ष पुराना है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और एच डब्ल्यू का जिनका सबसे पहले सही जवाब आया है वो है कुलदीप राज, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का उपयोग हो। इसमें काफी बच्चों ने गलत जवाब दे दिया उत्तल लेंस। प्रश्न ये था कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग किया जाता है? तो निकट दृष्टि दोष में हमेशा उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। काफी बच्चों ने यहाँ पे अवतल लेंस का प्रयोग होता है, काफी बच्चों ने यहाँ पे उत्तल लेंस बता दिया था तो उनका गलत है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अवतल लेंस। और जितने बच्चों ने सही जवाब बताया है उनका कमेंट इस वीडियो में दिखाया जाएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए, बुद्ध काल में पाटलिपुत्र नगर का क्या नाम था? जो बुद्ध काल था उसमें पाटलिपुत्र जो नगर है उसका क्या नाम था? ए ऑप्शन है पाटलिग्राम, बी ऑप्शन है पुरुषपुर, सी ऑप्शन है कुसुमपुर, डी ऑप्शन है माधोपुर। तो बुद्ध काल में पाटलिपुत्र नगर का क्या नाम था? तो पाटलिग्राम था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है अभिषेक आनंद, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस है, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। निकट दृष्टि दोष में, निकट दृष्टि दोष में किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का। और दूरदृष्टि दोष में किसका प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का। ये आप लोग हमेशा याद रखिएगा। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। यहाँ पे दूसरा प्रश्न देख लीजिए, पटना में बहुत बार कौन आए? यहाँ पे पूछा गया कि पटना में बहुत बार कौन आए। ए ऑप्शन है महावीर, बी ऑप्शन है अकबर, सी ऑप्शन है दशरथ, डी ऑप्शन है भगवान बुद्ध। तो यहाँ पे पूछा गया है कि पटना में बहुत बार कौन आए, तो पटना में बहुत बार भगवान बुद्ध आए। तो यहाँ पे सही जवाब है डी, डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया है वो है अरुणेश कुमार, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। अगर आप भी चाहते हैं कि हमारा कमेंट ऐसे स्क्रीन पे आए तो लास्ट में एक आसान सा होमवर्क प्रश्न है, उसका सही जवाब आपको कमेंट कर देना है। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चार नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, सरस्वती का कुल गृह कौन सा नगर है?
जो सरस्वती हैं उनका कुल गृह कौन सा नगर है, इसमें पूछा गया है। ए ऑप्शन है भागलपुर, बी ऑप्शन है नालंदा, सी ऑप्शन है पाटलिपुत्र, डी ऑप्शन है दरभंगा। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि सरस्वती का कुल गृह इसमें से कौन सा है, तो कौन सा है, पाटलिपुत्र है सरस्वती जी का कुल गृह। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है ओम प्रकाश कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पांच नंबर प्रश्न है, यूनान का राजदूत कौन है? ए ऑप्शन है फाहियान, बी ऑप्शन है वेंगसांग, सी ऑप्शन है मेगास्थनीज, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो यूनान का राजदूत है वो कौन है, तो यूनान का राजदूत कौन है, मेगास्थनीज है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है अनमोल कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का उपयोग होता है, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे पाटलिपुत्र वैभव पाठ में किस नगर का वर्णन है? जो पाटलिपुत्र वैभव पाठ है उसमें किस नगर का वर्णन किया गया है? ए ऑप्शन है आरा, बी ऑप्शन है पाटलिपुत्र, सी ऑप्शन है बोध गया, डी ऑप्शन है राजगृह। तो पाटलिपुत्र वैभव में किस किस नगर का इसमें वर्णन किया गया है? तो पाटलिपुत्र नगर का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है मृत्युंजय कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए राजशेखर किसकी रचना है? राजशेखर की रचना कौन सी है यहाँ पे पूछा गया है। यहाँ पे पूछा गया है कि जो राजशेखर हैं उनकी रचना कौन सी है। ए ऑप्शन है काव्य मीमांसा, बी ऑप्शन है कूटनीतम, सी ऑप्शन है मुद्रा राक्षस, डी ऑप्शन है यात्रा संस्मरण। तो जो राजशेखर है उनकी रचना कौन सी है, काव्य मीमांसा है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है मनीष कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है? जो कौमुदी महोत्सव है वो किस ऋतु में यहाँ पे मनाया जाता है? ए ऑप्शन है वसंत ऋतु, बी ऑप्शन है वर्षा ऋतु, सी ऑप्शन है ग्रीष्म ऋतु, डी ऑप्शन है शरद ऋतु। तो जो कौमुदी महोत्सव है वो किस ऋतु में मनाया जाता है? तो शरद ऋतु में मनाया जाता है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा डी, डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है बिरजालाल कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पटना नगर की पालिका देवी कौन है? यहाँ पे पूछा गया है कि पटना नगर की पालिका देवी कौन है। ए ऑप्शन है शीतला देवी, बी ऑप्शन है काली देवी, सी ऑप्शन है पटन देवी, डी ऑप्शन है गौरी देवी। तो यहाँ पे देखिए पटना नगर की पालिका देवी कौन है, तो पटन देवी है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा आपका सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आए हुए हैं अतुल कुमार अमन बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पाटलिपुत्र नगर में क्या प्रसिद्ध है? यहाँ पे पूछा गया कि जो पाटलिपुत्र नगर है उसमें क्या प्रसिद्ध है। ए ऑप्शन है ताजमहल, बी ऑप्शन है गोलघर, सी ऑप्शन है राजमहल, डी ऑप्शन है जल मीनार। तो यहाँ पे देखिए जो पाटलिपुत्र नगर है उसमें क्या प्रसिद्ध है, तो पाटलिपुत्र का जो गोल घर है वो प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। और पाटलिपुत्र का अभी नया नाम क्या है, पटना से जानते हैं पाटलिपुत्र को। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है मदन सिंह, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, किस साहित्य ग्रंथ में पाटलिपुत्र के हजारों वर्ष पुराना नाम का वर्णन है? यहाँ पे पूछा गया है कि किस साहित्य ग्रंथ में पाटलिपुत्र के हजारों वर्ष पुराना नाम वर्णन है। ए ऑप्शन है हिंदी साहित्य, बी ऑप्शन है संस्कृत साहित्य, सी ऑप्शन है मुद्रा राक्षस, यहाँ पे डी ऑप्शन है कादम्बरी। तो किस साहित्य में, साहित्य ग्रंथ में पाटलिपुत्र के हजारों वर्ष पुराना नाम वर्णन है, तो मुद्रा राक्षस में वर्णन है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है रवि रंजन, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, पटना शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुआ? ए ऑप्शन है पाटल, बी ऑप्शन है पतन, डी ऑप्शन है पटल, डी ऑप्शन है यहाँ पे इनमें से कोई नहीं। तो पटना शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुआ था? तो पतन शब्द से हुआ था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है चंदन कुमार, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो जी बिल्कुल सही जवाब है, निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे तेरह नंबर देखिए, गंगा नदी के ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण हुआ है? जो गंगा नदी है उसके ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण किया गया है? ए ऑप्शन है कृष्ण सेतु, बी ऑप्शन है इंद्र सेतु, सी ऑप्शन है गांधी सेतु, डी ऑप्शन है नेहरू सेतु। तो यहाँ पे देखिए जो गंगा नदी है उसके ऊपर पटना, गंगा नदी के ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण हुआ है? तो गांधी सेतु का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है आदर्श कुमार, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस स्थान पर हुआ था? यहाँ पे जो गुरु गोविंद सिंह है, जो सिख धर्म के दसवें गुरु हैं उनका और अंतिम गुरु हैं, उनका जन्म कहाँ पे हुआ था? ए ऑप्शन है पटना, बी ऑप्शन है पंजाब, सी ऑप्शन है द्वारिका, डी ऑप्शन है हरियाणा। तो यहाँ पे देखिए जो गुरु गोविंद सिंह थे उनका जन्म किस स्थान पे हुआ था? तो पटना, यहाँ पे जो पटना है वहाँ पे हुआ था इनका जन्म। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और सिख धर्म के दसवें और अंतिमवें गुरु आपसे पूछे कि कौन है, तो वो है गुरु गोविंद सिंह। तो ये आप याद रखिए। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है रुस्तम अली, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, पुरंदर का पर्याय, पर्याय कौन है? पर्याय पूछा गया है या पर्यायवाची यानी होता है जिनके पांच नाम या एक से अधिक नाम हो उसे पर्यायवाची बोलते हैं। तो यहाँ पे पुरंदर का दूसरा नाम क्या है, यही पूछा गया है। ए ऑप्शन है इंद्र, बी ऑप्शन है शिव, सी ऑप्शन है महाधीर, डी ऑप्शन है सरस्वती। तो यहाँ पे देखिए जो पुरंदर है उनका पर्यायवाची शब्द क्या है, इंद्र का ही दूसरा नाम क्या है, पुरंदर है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है सुजय चौहान, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगर अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, नगर के समीप किसका बहुत सा उत्पादन होता था? यहाँ पे पूछा गया है कि नगर के समीप किसका बहुत सा उत्पादन होता था। ए ऑप्शन है फूल का, फल का, बी ऑप्शन है फूल का, सी ऑप्शन है अन्न का, डी ऑप्शन है सब्जी का। तो यहाँ पे देखिए नगर के समीप किसका बहुत सा उत्पादन होता था, तो फूलों का बहुत सा उत्पादन होता था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है अक्षय कुमार, बोल रहे हैं कि अवतल होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए, किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र अधिक समृद्ध हुआ? यहाँ पे पूछा गया है किसके शासनकाल में जो पाटलिपुत्र है उसका अधिक समृद्ध हुआ यानी उन्नति हुआ। ए ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, बी ऑप्शन है अशोक के काल में, सी ऑप्शन है बुद्ध के काल में, डी ऑप्शन है मुगल के काल में। तो किसके शासन काल में पाटलिपुत्र का अधिक विस्तार हुआ, समृद्धि हुआ? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में बहुत सारा समृद्धि हुआ। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है अनुज कुमार, बोल रहे हैं कि निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, पटना के किस दिशा में गंगा बहती है? जो पटना है उसके किस दिशा में गंगा बहती है? जो गंगा नदी है वो किस दिशा में बहती है? ए ऑप्शन है उत्तर दिशा में, बी ऑप्शन है पश्चिम दिशा में, सी ऑप्शन है दक्षिण दिशा में, डी ऑप्शन है पूरब दिशा में। तो पटना के किस दिशा में गंगा बहती है? तो उत्तर दिशा में बहती है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है प्रदुमन कुमार, बोल रहे हैं कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन है? अभी बताए हैं कि सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन है, तो सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह है। दसवें और अंतिमवें गुरु हुए हैं, इसके बाद कोई भी गुरु नहीं हुआ है। तो ये सिख धर्म के दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह।
और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो पटना में हुआ था। तो यहाँ पे अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है प्रदुमन कुमार बोल रहे हैं कि अवतल लेंस, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, किसने कहा था कि पाटलिग्राम एक दिन महानगर बनेगा? यहाँ पे किसने कहा था कि जो पाटलिग्राम है वो एक दिन महानगर बनेगा? ए ऑप्शन है बुद्ध, बी ऑप्शन है सुखदेव, सी ऑप्शन है शंकराचार्य, डी ऑप्शन है कालिदास। तो ये किसने कहा था? तो बुद्ध जी ने कहा था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है शाहनवाज आलम, बोल रहे हैं कि कॉन्वेक्स लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका कॉन्केव लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे सब्सक्राइब रेड कलर का आपको नीचे लिखा हुआ दिखाई देगा, उसको दबा दीजिए। उसके बाद ऐसे एक बेल आइकन आएगा, उसे ऑल पे दबाइएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, कुसुमपुर और पुरुषपुर किसका नया नाम है? जो कुसुमपुर है और पुरुषपुर है उसका नया नाम क्या है? ए ऑप्शन है पाटलिपुत्र, बी ऑप्शन है रांची, सी ऑप्शन है चंपारण, डी ऑप्शन है सहरसा। तो यहाँ पे देखिए जो कुसुमपुर है, कुसुमपुर है और पाटलिपुत्र है उसका नया नाम क्या है? कुसुमपुर और जो पुरुषपुर है उसका नया नाम क्या है? तो पाटलिपुत्र है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है रानी बोल रही है कि अवतल लेंस होगा, तो बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। आइए देखते हैं होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। यहाँ पे देखिए अणु से भी सूक्ष्म क्या होता है, बता चुके हैं इस प्रश्न को पहले की वीडियो में कि अणु से भी सूक्ष्म क्या होता है। ए ऑप्शन है दानव, बी ऑप्शन है मानव, सी ऑप्शन है आत्मा, डी ऑप्शन है पशु। और अगला जिनका सही कमेंट आया हुआ है राधेश्याम और विजय ठाकुर, आप दोनों का आंसर क्या है सही है। आपको जो इसमें से आंसर सही लगे पूरा आंसर लिख के हमें कमेंट कर देना है, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें।